अभय, कोई जानकारी मिल पा रही है इस भूकंप की वजह से कहीं पर कोई नुकसान, कोई ऐसी तस्वीर जो परेशान करने वाली हो?
प्राची, फिलहाल अगर हम दिल्ली एन सी आर की बात करें तो यहाँ पर तो इस तरह की कोई खतरनाक तस्वीर निकलकर सामने नहीं आई है जिससे ये कहा जा सके कि कोई नुकसान हुआ है। हालांकि तीव्रता बहुत ज्यादा थी। भूकंप के झटके जिस वक्त दो बजकर पचास मिनट पर दिल्ली एन सी आर में महसूस किए गए उस वक्त लोग काफी ज्यादा डर गए थे क्योंकि लोग अपने दफ्तरों से बाहर आ गए थे। लेकिन क्योंकि इसका जो मेन सेंटर है वो अफगानिस्तान है, इस वजह से दिल्ली एन सी आर या फिर पंजाब चंडीगढ़ में कोई नुकसान की जानकारी अब तक निकलकर सामने नहीं आई है। जानकारी जो earthquake सेंटर की तरफ से जो जानकारी भेजी गई है उसके हिसाब से छह पॉइंट एक मैग्नीट्यूड के हिसाब से आज दो बजकर पचास मिनट पर यह भूकंप के झटके महसूस किए गए और इसकी डेप्थ जो है वो तकरीबन दो सौ बीस किलोमीटर के हिसाब से थी और इसका मेन सेंटर जो है वो अफगानिस्तान ही बताया जा रहा है। अफगानिस्तान और पाकिस्तान में सबसे ज्यादा भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं। दिल्ली एन सी आर और पंजाब चंडीगढ़ में भी ये झटके जरूर महसूस किए गए, लेकिन फिलहाल किसी भी तरह के नुकसान या फिर कोई खतरनाक तस्वीरें फिलहाल यहां पर देखने को नहीं मिल रही हैं।
बिल्कुल, लेकिन पाकिस्तान में जरूर ये तस्वीरें डराने वाली हो सकती हैं क्योंकि अफगानिस्तान भूकंप का केंद्र रहा है और पाकिस्तान के कई ऐसे इलाके हैं, कई ऐसे शहर हैं जहां पर भूकंप के तेज झटके महसूस किए गए हैं। लगातार आप जो तस्वीर देख रहे हैं ये पाकिस्तान से आने वाली तस्वीरें हैं। कितना तेज भूकंप है तस्वीरों को देखकर भी अंदाजा लगाया जा सकता है। आलम यह रहा कि पाकिस्तान में काफी देर तक भूकंप के झटके महसूस किए गए और पाकिस्तान में बड़ी बड़ी बिल्डिंग से लोग निकलकर बाहर की तरफ भागे अपनी जान बचाने के लिए। अब इस भूकंप ने कितना नुकसान किया है या अफगानिस्तान को कितना डैमेज किया है, पाकिस्तान को कितना डैमेज किया है, ये जानकारी आना अभी बाकी है। फिलहाल भारत में जो भूकंप के झटके महसूस किए गए वो तीव्र जरूर थे, लेकिन कुछ सेकंड्स तक ये झटके महसूस किए गए हैं। इसकी जो तीव्रता है वो रिक्टर स्केल पर छह पॉइंट एक आंकी गई है। मेरी सहयोगी गौनिका भी हमारे साथ जुड़ गई हैं। गौनिका, क्या जानकारी मिल पा रही है, क्या एनालिसिस अभी तक हो पाया है, ये जो भूकंप आया कितनी परेशानी लेकर आया है?
जो ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन दी गई है जिसमें ये कहा गया कि छह पॉइंट एक इसकी तीव्रता है और दो बजकर पचास मिनट पर आया और इसका जो सेंटर रहा है वो अफगानिस्तान रहा है और दो सौ बीस किलोमीटर ज़मीन से नीचे है। आमतौर पर जो पिछले भूकंप हमने देखे हैं वो लगभग दस से बीस किलोमीटर ही डेप्थ पर होते हैं, ऐसे में वहाँ पर ज़्यादा तेज़ी से महसूस होते हैं झटके, लेकिन जब दो सौ बीस किलोमीटर डेप्थ है तो ज़्यादा बहुत ज़्यादा तीव्रता से भूकंप महसूस हुआ ये नहीं लग रहा है, क्योंकि अफगानिस्तान में छह पॉइंट एक की तीव्रता का है और जब छह पॉइंट एक को क्रॉस करता है तो जो घर के अंदर का सामान होता है, बिल्डिंग्स के अंदर का सामान होता है, सिर्फ वो शेक करता है, लेकिन जब बिल्डिंग शेक करती है वो सेवन सेवन से जब ऊपर उसकी तीव्रता जाती है भूकंप की, तब किसी भी बिल्डिंग को नुकसान पहुंचता है। ऐसे में किसी भी तरीके से बिल्डिंग्स को नुकसान पहुंचने की आशंका बहुत कम है, क्योंकि जब भी सात से ज़्यादा रिक्टर स्केल पर भूकंप आता है तब कहीं बिल्डिंग्स को जाकर नुकसान पहुंचता है, कई बार बिल्डिंग्स को डैमेज होता है, बिल्डिंग्स गिरती हैं, लेकिन जब सिक्स से सेवन के बीच की तीव्रता होती है तब कहीं ना कहीं सामान घर का हिलता है और हल्की फुल्की बिल्डिंग्स में दरारें आती हैं, लेकिन बिल्डिंग्स गिरने की आशंका ऐसे रिक्टर स्केल पर बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। तो यही वजह है कि बहुत ज़्यादा नुकसान की शायद आशंका अभी तक नहीं जताई जा रही है, लेकिन जब स्थिति कुछ घंटों बाद क्लियर होगी कि आखिर किस तरीके का नुकसान हुआ है वो तब देखना होगा। लेकिन फिलहाल अभी तक की जो जानकारी सामने आई है कि सिक्स पॉइंट वन का तीव्रता का ये भूकंप है और इस तरीके के झटके पिछले कुछ महीनों में काफी तेजी से आ रहे हैं। खासतौर पर दिल्ली एन सी आर में हमने देखा है जिसमें एक महीने में ही एक एक बार लगभग भूकंप का झटके महसूस किए जा रहे हैं और तीव्रता पांच से ऊपर ही रहती है, कई बार छह से ऊपर भी आया है, लेकिन वो तीव्रता हमेशा ऐसी ही रही है कि बिल्डिंग्स को कोई नुकसान नहीं पहुंचा है उसकी वजह से। जब सात से ऊपर तीव्रता जाती है तब कहीं ना कहीं बिल्डिंग्स को नुकसान पहुंचता है। जिस तरह हमने देखा पीछे नेपाल में जब भूकंप आया था तब उसमें तीव्रता ज्यादा थी और यही वजह था कि कुछ बिल्डिंग्स को नुकसान पहुंचा, बिल्डिंग्स कुछ गिरी थी। लेकिन जब तीव्रता लगभग छह से सात के बीच में रहती है तो जो बिल्कुल कच्ची बिल्डिंग्स होती हैं, जो बेहद ही ज्यादा मजबूत नहीं बनी होती हैं या फिर जो पक्की बिल्डिंग्स भी होती हैं उनमें तीव्र उनमें दरारें आती हैं।
यानी बहुत ज्यादा नुकसान की आशंका नहीं जताई जा सकती है। अगर इसकी तीव्रता को देखा जाए, अगर भूकंप को समझा जाए तो बहुत ज्यादा नुकसान हुआ हो ऐसी आशंका बहुत कम है। मंजूर मीर मेरे सहयोगी श्रीनगर से हमारे साथ जुड़ गए। मंजूर, श्रीनगर की बात करूं, जम्मू कश्मीर की बात करूं तो यहां पर लोगों ने क्या महसूस किया, कितनी देर तक ये झटके लोगों को महसूस होते रहे?
बिल्कुल, देश के कई राज्यों के साथ साथ जो है जम्मू कश्मीर में भी भूकंप के झटके जो है वो महसूस किए गए। हालांकि श्रीनगर में ये झटके बेहद कम जो है महसूस किए गए, लेकिन एल ओ सी से जो सटे इलाके हैं, उड़ी, कुपवाड़ा, केरना जैसे जो इलाके हैं, वहाँ पर जो है काफ़ी शिद्दत से जो है ये झटके लोगों ने कई सेकंड तक महसूस किए हैं। और वहाँ से जो खबर मिल रही है उसके मुताबिक जैसे ही भूकंप के झटके वहाँ लोगों ने महसूस किए तो लोग तुरंत अपने घरों से बाहर निकले। हालांकि श्रीनगर में जो है लोगों ने उतनी तादाद में जो ये झटके महसूस नहीं किया, नॉर्मल लाइफ श्रीनगर में है। लेकिन जो पहाड़ी इलाके हैं, जो पाकिस्तान से सटे हुए इलाके हैं, जो बॉर्डर एरियाज है, वहां पर जो है लोगों ने काफ़ी जो है इन झटकों को महसूस किया है। हालांकि अभी तक किसी भी जानी या माली नुकसान की खबर नहीं है, क्योंकि इसका जो केंद्र बताया जा रहा है वो अफगानिस्तान है। सिक्स पॉइंट वन तीव्रता के ये भूकंप के झटके महसूस किए गए हैं। और जब भी इस तरह के भूकंप के झटके महसूस किए जाते हैं और अक्सर ये देखा गया है कि इसका जो केंद्र होता है वो अफगानिस्तान हिंदकुश बॉर्डर होता है, तो जाहिर सी बात है कि इस तरह की जो महसूस और खौफ जो डर होता है वो पूरे जम्मू कश्मीर के साथ साथ जो है देश के दूसरे कहीं राज्यों में भी दिखाई देता है। फिलहाल किसी भी तरह की जानी और माली नुकसान की खबर नहीं है, लेकिन लोगों ने ज़रूर जो है ये झटके महसूस किए हैं पूरे जम्मू कश्मीर में।
बिल्कुल, यानी मनीष ये कहा जा सकता है कि कुछ देर के लिए इस भूकंप ने लोगों को डराया जरूर, लोगों के अंदर हड़कंप जरूर पैदा किया, लेकिन ये भूकंप कोई परेशानी लेकर फिलहाल भारत के लिहाज से तो नहीं आया है।
देखिए, पहले हम आपको बिल्कुल आपके माध्यम से बता दें जो हमें बताया गया है मिनिस्टर्स और साथ में मिनिस्ट्री के द्वारा, ये कहा गया है डिपार्टमेंट ऑफ सेस्मोलॉजी के द्वारा कि दो बजकर पचास मिनट पर जब ये भूकंप आया उसकी तीव्रता छह पॉइंट एक थी, जो कि करीबन अफगानिस्तान जिसका सेंटर था, यानी हिंदू कुश रीजन जो कि अफगानिस्तान और साथ में पाकिस्तान का एडजॉइनिंग एरिया है, उसका असर पाकिस्तान से होते हुए जम्मू कश्मीर में जरूर पड़ा, लेकिन वही असर, लेकिन जो उसकी जो आप ये समझ लीजिए इंटेंसिटी थी छह पॉइंट एक से, वो लगभग उस कगार पे नहीं थी कि भारत में या दिल्ली पर उसका बहुत ज्यादा असर पड़े। तो कहीं से भी कोई भी ज्यादा पैनिक ना करें इस बात को लेकर कि भूकंप आ गया और जिसकी वजह से एहतियात जरूर बरतें, लेकिन भूकंप के खतरे से बिल्कुल सजग रहें, लेकिन कहीं से भी पैनिक ना करें, ये हमें बताया गया, कहा गया है। उसके बाद अभी तक कहीं से भी कोई ऐसी खबर नहीं आई है जिसमें कोई नुकसान की जानकारी दिल्ली एन सी आर में या फिर आसपास के इलाके में मिल रही है। जो डिपार्टमेंट के लोग हैं और साथ में डिपार्टमेंट ऑफ सेस्मोलॉजी के लोग हैं, वो लगातार संपर्क में है अपने सभी टीम्स के साथ, जो कि इस समय जम्मू कश्मीर में मौजूद है, हरियाणा, पंजाब में मौजूद है और देश की राजधानी दिल्ली में है। उनका ये कहना है कि जब ये छह पॉइंट एक रेक्टर का जब ये earthquake आया, क्योंकि ये करीबन दो सौ बीस किलोमीटर नीचे उसकी तीव्रता थी और ये मेन सेंटर इसका अफगानिस्तान में था, और यही वजह है कि उसका जो असर है वो दिल्ली में इसका इतना असर दिखाई नहीं दे रहा। लेकिन चूंकि भूकंप था, तेजी के साथ आया, इस वजह से यहाँ पे हलचल बहुत ज्यादा हुई। जो बड़ी बड़ी इमारतें थी, जो लोग ऊपर थे, उनको जरूर इस बात का एहसास हुआ, लेकिन कहीं से भी कोई पैनिक करने वाली सिचुएशन नहीं है, क्योंकि जिस तरीके से ये सारे मापदंडों को देखा गया है, एन डी एम ए की गाइडलाइंस है, उसके अलावा जो बाकी गाइडलाइंस है, हमें ये भी कहा गया कि हम बताएं लोगों को, कहें कि अगर एक बार फिर से ऐसा महसूस होता है तो वो खुले स्थान पे जाएं, क्योंकि दो बजकर पचास मिनट का वक्त था जब वो आया था, उसके बाद अभी करीबन बीस से पच्चीस मिनट का समय बीत चुका है, तो इसीलिए एहतियात जरूर बरतें, लेकिन अभी तक कोई भी ऐसी जानमाल की हानि की जानकारी नहीं आ रही है।
जी बिल्कुल, राहत की बात यह है कि कहीं से भी अभी कोई परेशान करने वाली खबर सामने नहीं आई है, लेकिन बार बार धरती हिल रही है, बार बार भूकंप के झटके महसूस किए जा रहे हैं और इसी का ही एनालिसिस किया जा रहा है।